अपने घर से जले कर जब जाओगे तो घर का वास्तु दोश, घर का पित्र दोश और घर का काल्व सर्प दोश तीनों उस लोटे के माध्यम से जायद और शिव को समर्खितु। अज फिर निवेदन करूंगा इस नेपाल देश की पावन धरा से दोलेश्वर महादेव की कथा में निवेदन करना चाहूंगा जो बेटा बेटी नोकरी के लिए अपलाई कर रहा है जो बेटा बेटी चाहे सरकारी नोकरी हो प्राइवेट नोकरी हो सर्विस के लिए अपला सब जानते हैं दुबा जो माला पिनाई थी उसमें बहुत सारी लगी थी बढ़ी है या मता नहीं दुरुबा जो बेटा बेटी सर्विस के लिए अपलाई करें तुम मेहनाथ करो पढ़ाई करो खूप पढ़ो खूप तयारी करो अच्छे से तयारी करो जितनी महनत तुम में पूर्व में करी उससे दुगनी महनत तुम करो उस नोकरी को पाने को और साथ हमें जब एक्जाम के लिए जाओ कहीं उटर्व्यू देने के लिए जाओ दुरुबा शिवजी को इस दुरुबा का जो दंडी का मुख है ये असुक सुन्दरी वाली जगा फिर समझ लीजिए जैसे ये शिवलिंग ये गोल जलाधारी यहां से पानी नीचे गिरता है बीच में असुक सुन्दरी का सिथान होता है तो ये जो दुरुबा हम चड़ाएंगे तो इसका दंडी का मुख शिवलिंग की पर चड़ाएंगे तो ये शिवलिंग पर दंडी की जो भागे वह सुन्दरी की ओर हो गया और ये भाग इस ओर होगा शिवजी को समर्पित करकर पहले दुर्बा चड़ाईंगे उसके बाद में देवदीदे महादेव को एक लोटा जल जो तुम घर से लेकर गए हो वो समर्दियों करो तीन महिना लगातार अपनी पढ़ाई की महनत करो अपने इंटर्व्यू की महनत करो और खूब अच्छा पढ़कर साथ में एक लोटा जल और दुर्बा शिवजी को भले दस दुर्बा की जगा केवद एक दुर्बा चड़ाओ चड़ाकर जल चड़ाना तीन महिने तक नगातार बाबा से प्राथ होना करना इश्वास करता है अगला पत्र तुमारा व्यास पीपर होगा नोपनी करो पूर्ब में जो इंटर्व्यू दिये हैं उसमें जितनी कमी रे गई अगली कमी को पूर करने लिए अच्छी महनत करो खोप पर खोप अच्छे सभी जाते हैं और फिर बाबा पर समर्पित हो पर बाबा पर विशास करकर जाना और रोसा पूरा करकर जाना इंटर्वी देते समय अपना फील पावर मच्बूश होना चाहिए कि मेरे साथ मेरा काल अदी पती महाकाल है अब निकल कर मानू हम दु खोल रहे हैं किराने की दुकान खोल रहे हैं लोहे की दुकान खोल रहे हैं भंगार की दुकान खोल रहे हैं किराना की दुकान खोल रहे हैं पर दुकान खोलने से पहले तुमारे दो मन हो जाते हैं चलेगी की नी चलेगी खोल तो लूंगी चलेगी की नी चलेगी जिस दि विश्वास कहताँ, दुकान चलेगी जिस दिन तुमने विचार कर लिया कि दुकान चलेगी जिस दिन तुमने विचार कर लिया कि दुकान खोल रही हो महिनत करूंगी Dew से करूंगी PhD मेरे पा't जाधा माल नहीं है जितना माल खरिद के लाओंगी उतना बेच कर बताओंगी क्योंकि मेरे साथ काल अधिपती महाकाल है तो बुचले लिए विश्वास दड़ी करो घरोसा पक्का करो जिस दिन तुम्हेरा विश्वास दड़ी हो गया वो दिन तुम विजय हो गया वो दिन तुम आनंदता में हो गया बच्चों का विल पावर कमजोर हो रहा है तोस्त कहए देते हैं C.A. की पढ़ाई बहुत कठीन है इंजीनिरी की पढ़ाई बहुत कठीन है डॉक्टर की पढ़ाई बहुत कठीन है साथ वाले एसे मत ढोंड़ना प्रिका सेटक जम गया सब कुछ जम गया और मालूप पड़े विचार करा को चलाएगा कैसे होगा कैसे चलेगी तो वह फेक्टरी कभी नहीं चलेगी तुमने सोच लिया कि अपने छेतर में नहीं है मेहनात करूँगा चारचान लगाऊंगा कहीं पर भी जाऊंगा पर जीत क बताऊंगा तो वह फेक्टरी बीप्त दोडएगी निशित्ता पाध अकका इमें पावर कम्जोर नहीं नहीं आजड़ा आप इसे कम्जोर हो जाओ शंकरभगवान का भकत कभी कम्जोर नहीं पड़ता शिव का भकत कभी कम्ज़र नहीं पड़ता आप जिसके घर में 20 साल जिसके घर में 10 साल संतान नहीं हुई जिसके घर में 17 साल 18 साल 25 साल 30 साल संतान नहीं हुई गाफ्टर ने कह दिया था उलाद नहीं होगी चाहते तो बील पावर मच्बूत हो जाता कमजोर हो गया विचार कर लिया संतान नहीं होगी सब दूर दिखाया संतान नहीं होगी आफ इसको भगवान ने सतरह साल में संतान दी है तो मुझे तो चार साल साधी के हुए हैं, पात साल हुए हैं, मेरा बाबा मेरी जोली भरेगा, बील पाबर मजबूत हुआ और बाबा ने उलाद दी तुम विश्वास पता करो, दड़ी बनाओ, अपने विश्वास को दड़ी बन करो, चाहे बढ़ाई करो, दिल से करो, खूब दमदारी से उत्रो, उसके बाद में फिर श्यूजी पर एक दिल पत्र, या फेर, जम के बोलो, क्या ही है? दुर्वा, एक दुर्वा, सबसे पहली दुर्वा, सबसे पहली दुर्वा, गणेज जी को, और सबसे पहली दुर्वा, संकर जी को, किसने समर्पित करी? कौन का वील पावर कमजोर हो गया था? कौन अपने आपको कमजोर समझने लगा था? कौन था, जिसके अपास सब कुछ था, और उसके बाद भी उसका मन उदास हो गया था? वो था खूबेया था धनपती कुवेर, जिसके अपास में सत्ता की कमी नहीं थी, बेवहो की कमी नहीं थी, धन की कमी नहीं थी, संपदा की कमी नहीं थी, वो खूबेर, जो एक जगा बेड़ जा तो लोगों का खूबेर का भंडार भर दे, वो खूबेर का जब खाजाना कम हुआ, भंडारा कम ह तब कुवेर एक दुर्वा लेकर महादेव के पास पहुचा और महादेव ने एक दुर्वा देकर रिदी सिर्थी के हाद गडिंची के पास पहुचाया कुवेर से कहा, तू अपनी मेहनत कर, तू ने दुर्वा दी है, ये दुर्वा तुझे बापिस कुवेर अधीपती बना कर छोड़ेगी, और छोड़ा, एक दुर्वा में वो बल होता है, जो उसके बील पावर को मजबूत कर देती, संपता को मजबूत कर देती, उसके सत्ता दुर्वा पीछे देखोंगे तो ढंडी एक है, देख रहे हैं, अप लोगों वो ना भी दिखे तो अपने घर पर जाकर देखना, पीछे से देखोंगे तो दुर्वा की ढंडी एक है, आगे से देखोंगे, तो उसकी किनारियां चार-पांच पतियां निकली हुई होती है अर्थात एक रस्ता अगर दुर्वा का बंद होता है तो दूसरे रस्ते को दुर्वा खुल देती है दूसरा बंद होता है तो तीसरे को खुल देती तीसरा बंद होता है तो चोथे को खुल देती चोथा बंद करते हैं दिल से तीन महिना लगातार आनंद के साथ हाँ बीच में रजोधर्मा जाए तो आप लोग उस समय मंदिर में नहीं जाते नहीं चड़ाते उस समय छोड़ दो और अपने भावों से बाबा को समर दो नवियु बग बेटे बेटियां भी शिवजी पर चल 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 आओ करो संकर का गुणना